हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है, भारतीय संविधान और राज व्यवस्था का टॉपिक रहने वाला है। तो हमने इसका पार्ट वन डिस्कस किया था, तो आज हमारा जो डिस्कस करेंगे, आज हमारा रहेगा पार्ट नंबर टू, संघीय कार्यपालिका, द यूनियन एग्जीक्यूटिव। तो वीडियो डिस्कस करने से पहले जो आज का हमारा मोटिवेशन कोड रहेगा वो है हमारा <coughs> सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फ़िदा हो जाती है। यानी सक्सेस की एक बहुत खास बात है, वो मेहनत करने वालों पर बहुत जल्दी फ़िदा हो जाती है। तो चलते हैं अपने टॉपिक पर। परीक्षा की दृष्टि से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अनुच्छेद उनसठ के अनुसार राष्ट्रपति संसद के किसी सदन अथवा किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, किंतु यदि सदस्य के किसी सदन अथवा किसी राज्य विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो किस स्थिति से यह माना जाएगा कि उस सदन में उसने अपना स्थान रिक्त कर दिया है? <coughs> तो यह माना जाएगा राष्ट्रपति के रूप में पद ग्रहण की तिथि से, यानी राष्ट्रपति के रूप में जो पद ग्रहण की तिथि है उससे माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा कराया जाता है? जो राष्ट्रपति का निर्वाचन है वो भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा किया जा, कराया जाता है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार का नाम कम से कम कितने मतदाताओं द्वारा क्रमशः प्रस्तावित और अनुमोदित किया जाना चाहिए? पचास पचास मतदाताओं द्वारा, पचास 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 मतदाताओं द्वारा प्रस्तावित और अनुमानित किया जाना चाहिए, यानी पचास प्रस्तावित होने चाहिए और पचास अनुमानित होने चाहिए। <coughs> वर्तमान में राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए जमानत की राशि पंद्रह हजार रुपये है। कुल वैध मत का कितना मत, कुल वैध मत का कितना भाग मत प्राप्त न करने वाले उम्मीदवार की जमानत की राशि जब्त हो जाती है? <coughs> तो यह कुल वैध मतों का एक बट्टे छः भाग, कुल वैध मतों का एक बट्टे छः भाग। नेक्स्ट है हमारा, किस अनुच्छेद के तहत यह उपबंध किया गया है कि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए पात्र है? तो यह अनुच्छेद सत्तावन के तहत, अनुच्छेद सत्तावन के तहत है राष्ट्रपति पद, यानी राष्ट्रपति का जो जो पद है पुनर्विचार, पुनर्निर्वाचन के लिए पात्र है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो यह किया गया है संविधान अनुच्छेद उन्नीस सौ चौवन के तहत, यानी अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है हमारा, ये हमारा एक फॉर्मूला है किसी राज्य की विधानसभा के, यह है किसी राज्य की विधानसभा के एक सदस्य का मत मूल्य, यानी किसी राज्य की जो विधानसभा के एक सदस्य का जो मत मूल्य है वो है राज्य की कुल जनसंख्या बट्टे विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या, यानी राज्य की कुल कुल जनसंख्या बट्टे विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या into one by one thousand, one one by one thousand. Next है हमारा संसद के संसद के एक सदस्य का मत मूल्य। संसद के एक सदस्य का जो मत मूल्य है वो है सभी राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत मूल्य का योग, सभी राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत मूल्य का योग बट्टे संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों की संख्या, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदन निर्वाचित सदस्यों की संख्या। नेक्स्ट है न्यूनतम कोटा जो होता है वो है कुल पड़े वैध मत divide by two plus one. न्यूनतम कोटा जो होता है कुल पड़े वैध मत डिवाइड बाई टू प्लस के वन। नेक्स्ट है हमारा भारत के में राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति के अनुसार किया जाता है? जो राष्ट्रपति का जो चुनाव है आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा किया जाता है। जो राष्ट्रपति का चुनाव है आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा किया जाता है। किस वर्ष की जनगणना द्वारा, किस वर्ष की जनगणना द्वारा अविनिश्चित जनसंख्या को राष्ट्रपति चुनाव के लिए किसी राज्य विशेष की जनसंख्या माना जाता है? तो यह उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना द्वारा अविनिश्चित जनसंख्या को, उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना द्वारा अविनिश्चित जनसंख्या को। किस संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया कि जब तक 2026 के पश्चात <coughs> जब तक 2026 तक 2026 के पश्चात होने वाले प्रथम जनगणना के आंकड़े प्रकाशित नहीं हो जाते, तब तक राष्ट्रपति चुनाव के लिए राज्यों की जनसंख्या उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना द्वारा अविनिश्चित जनसंख्या हो जनसंख्या को माना जाएगा। तो यह चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 द्वारा। किस संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया कि जब तक 2026 के पश्चात होने वाले प्रथम जनगणना के आंकड़े प्रकाशित नहीं हो जाते, तब तक राष्ट्रपति चुनाव के लिए राज्यों की जनसंख्या उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना द्वारा अविनिश्चित जनसंख्या को माना जाएगा? तो यह चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 द्वारा। किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति पद पर चुने जाने के लिए न्यूनतम कितना मत करना आवश्यक है? तो न्यूनतम जो कितना मत करना आवश्यक है वो है कुल <coughs> कुल पड़े वैध मत के आधे से एक मत अधिक, यानी कुल जो पड़े मत होंगे उनके आधे से एक मत अधिक है। किस अनुच्छेद के तहत, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति के पदावधि का उपबंध किया गया है? तो अनुच्छेद छप्पन के तहत राष्ट्रपति के पदावधि का उपबंध किया गया है। भारत का राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तिथि से कितने वर्ष तक अपना पद धारण करता है? तो यह पाँच वर्ष तक, अपने पद से पाँच वर्ष तक।
राष्ट्रपति का कार्यकाल समाप्त हो जाने पर भी वह कब तक अपना पद धारण किए रहता है? जब तक कि उसका उत्तराधिकारी अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता, यानी जब तक कि उसका उत्तराधिकारी अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता। राष्ट्रपति जो है अपना त्यागपत्र किसको देता है? ये राष्ट्रपति जो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना तत्काल किसे दी जाती है? यानी उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति के जो त्यागपत्र की सूचना है वो लोकसभा अध्यक्ष को दी जाती है, लोकसभा अध्यक्ष को दी जाती है। तो ये थे हमारे आज की वीडियो के क्वेश्चन। आज का हमारा पार्ट टू फिनिश हुआ। जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते थे हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आने वाला हर एक नोटिफिकेशन आपको समय अनुसार मिल सके। थैंक यू गाइस, जय हिंद, जय भारत।